हे गाइस, कैसे हैं आप सब? आज इस वीडियो में हमारे पास आ चुके हैं oraimo के तीन ऑडियो प्रोडक्ट्स। ये है neckband, बाकी दो हैं tws earphones। लगभग एक महीने से ये मेरे पास हैं, लगातार मैं इनको ही एज ए अपने प्राइमरी ऑडियो डिवाइसेस यूज कर रहा हूं। आज इस वीडियो में इनकी अच्छी बुरी चीजें सब आपको बताने वाला हूं। ये तीनों ही प्रोडक्ट्स बहुत कॉम्पिटिटिव प्राइसिंग के साथ आते हैं, तो अगर आप अच्छी प्राइसिंग पे कोई tws या neckband लेने वाले हैं तो ये वीडियो मैं बोलूंगा कि आप जरूर से पूरा देखिएगा। चलिए शुरुआत कर लेते हैं Unboxing के साथ, और सबसे पहले बात करते हैं oraimo FreePods Pro की। इनकी पैकेजिंग सबसे ज्यादा प्रीमियम लगी है मुझे और इनकी जो प्राइसिंग है वो 2800 है। इसका सबसे बड़ा हाईलाइट जो बॉक्स के ऊपर भी मेंशन किया है वो है pro hybrid active noise cancellation आपको मिलता है इसमें। इस प्राइस रेंज में बहुत कम tws earphones आपको मिलेंगे जिसमें anc आपको मिलेगा। बॉक्स के अंदर tws के अलावा आपको तीन और बॉक्सेस मिलते हैं। एक बॉक्स में ये जो earphones का केस है इसके लिए एक एक्स्ट्रा कवर आपको मिल जाएगा, जो कि इस प्राइस रेंज में तो स्पेशली कोई tws आपको नहीं देता। दूसरा जो बॉक्स है उसमें इस तरीके की आपको एक पैकेजिंग मिलती है जिसमें type A to type C cable और एक्स्ट्रा ईयर टिप्स मिल जाएंगे, और एक लास्ट बॉक्स है जिसमें आपको यूजर गाइड के साथ एक कार्ड मिल जाता है जिसमें लिखा है कि anc आप कैसे यूज कर सकते हैं। ये सब चीजें वीडियो में आगे मैं आपको बताने वाला हूं। दूसरा tws यहाँ पर हमारे पास FreePods 3 है जो कि 1500 की प्राइस में आपको मिल जाएगा, और इसका जो बड़ा हाईलाइट बॉक्स के ऊपर लिखा है वो है enc, मतलब कि एनवायरमेंटल Noise Cancellation इसके अंदर आपको मिल जाएगा। बॉक्स के अंदर tws के अलावा आपको एक कंपार्टमेंट मिल जाता है जिसके अंदर आपको एक्स्ट्रा ईयर टिप्स मिल जाती हैं, और यहाँ पर एक और कंपार्टमेंट है जिसके अंदर आपको एक type A to type C cable दे रखी है और एक यूजर गाइड यहाँ पर मिल जाएगी। और लास्ट में हमारे पास है oraimo Shark 3 जो कि एक neckband है, और इनकी प्राइसिंग 700 है दोस्तों। 700 की प्राइस के लिए काफी अमेजिंग प्रोडक्ट है। बॉक्स के अंदर एक छोटी सी यूजर गाइड है, एक type A to micro USB cable मिल जाएगी आपको और कुछ एक्स्ट्रा ईयर टिप्स मिल जाएंगी जो कि स्मॉल और लार्ज साइज में है, मीडियम वाली प्री अप्लाइड आपको मिल जाएंगी। तो ये तो हुई Unboxing की बात। चलिए अब मैं अपना एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करता हूं और बता दूं कि मैंने टाइम स्टैम्प दे रखे हैं, अगर आप एक ही प्रोडक्ट में इंटरेस्टेड हैं तो डायरेक्टली वीडियो को स्किप कीजिए और उसको आप देख सकते हैं। तो चलिए FreePods Pro से ही शुरू करते हैं जो कि 2800 रुपीज के थे। इसका जो केस है वो आप देखेंगे कि ग्लोसी लुक में आता है जो कि काफी अच्छा दिखता है। इवन जो ईयर टिप्स हैं वो भी थोड़े ग्लोसी और मेटेलिक लुक के साथ आते हैं जो कि काफी प्रीमियम दिखेंगे आपको। इवन इसका जो कवर दिया है आपको वो भी आप यूज कर सकते हैं, उससे थोड़ा और बेटर आपको प्रोटेक्शन मिल जाती है। काफी सारी एलईडी लाइट्स आपको यहाँ पर दे रखी हैं जिसके केस के ऊपर एक एलईडी लाइट और एक बटन आपको दे रखा है। तो अगर आपको इसका स्टेटस चेंज करना है, मतलब कनेक्टेड है तो पेयरिंग मोड में लेके आना है, तो ये बटन का आप यूज कर सकते हैं। और इवन ये जो ईयर टिप्स हैं इसके ऊपर भी एलईडी लाइटिंग है, तो इससे भी आप इसका स्टेटस देख सकते हैं कि ये कनेक्टेड है या फिर पेयरिंग मोड में है। इन earphones की एक बहुत ही प्रीमियम चीज जो मुझे लगी, इनके ऊपर आपको touch controls दे रखे हैं। दोनों तरफ दोनों earbuds के ऊपर touch controls आपको मिलेंगे। काफी लाइट वेट भी है, यूज करने में कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आती। और इनके अंदर इतने फीचर्स है ना कि मैं इनकी साउंड क्वालिटी की बात करने से पहले आपको इनके फीचर्स बताना चाहूंगा। सबसे बढ़िया फीचर जो मैं आपको बताऊंगा इन earphones का वो है ऑटो प्ले पोज। मतलब आपने इनको कान में पहन रखा है, कोई भी म्यूजिक प्ले हो रहा है, जैसे ही कान से उतार के इनको आप नीचे रखते हैं म्यूजिक ऑटोमेटिकली पोज हो जाता है। मतलब ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर देते हैं earphones कि आपने earphones को उतार दिया है, वापस से पहनेंगे ऑटोमेटिकली प्ले हो जाएगा।
बहुत ही अच्छे से ये फीचर काम करता है, मुझे बहुत ही अच्छा लगा। दूसरा फीचर इसमें मैंने आपको बताया कि pro hybrid active noise cancellation दे रखा है, मैंने इसको खुद से टेस्ट किया है दोस्तों। anc पहली बात तो इस प्राइस रेंज में आपको बहुत ही कम earphones में मिलेगा। दूसरी चीज इतना अच्छे से काम करता है, इवन anc के दूसरे मोड्स भी आपको दे रखे हैं। अगर आप ट्रांसपेरेंसी मोड यूज करना चाहते हैं या फिर anc को पूरा ऑफ करना चाहते हैं तो फुल फ्लेज्ड आप बोल सकते हैं कि anc आपको इसमें मिलेगा और काफी अच्छे से काम भी कर रहा है। anc की सेटिंग्स कैसे आपको चेंज करनी है उसके लिए बता दूं कि ये जो लेफ्ट वाला ईयरबड है उसको जब आपने पहन रखा है उसके ऊपर टैप करके रखना है, दो बार बीप होगा उसके बाद आपने छोड़ देना है, anc मोड आपका चेंज होता रहेगा, anc enable या डिसेबल या ट्रांसपेरेंसी मोड में चेंज कर पाएंगे। अब इन earphones में साउंड की कस्टमाइजेशन के लिए आपको इक्वलाइजर के भी दो मोड्स दे रखे हैं, एक है आपका नॉर्मल मोड, दूसरा है आपका हैवी Bass Boost मोड। मतलब कि बेस हैवी अगर आपको साउंड पसंद है तो उसको एनेबल करने के लिए आपको लेफ्ट वाले ईयरबड के ऊपर ही टैप करके रखना है चार बीप्स तक। जब आपको चार बीप सुनाई दे उसके बाद आप छोड़ दीजिएगा और आपका इक्वलाइजर मोड चेंज होता रहेगा। बाकी इनको मैंने गेमिंग के लिए भी यूज करके देखा है, उसके लिए भी आप यूज कर सकते हैं। गेमिंग मोड डेडिकेटेड आपको मिल जाता है जहां पर लेटेंसी आपकी काफी कम हो जाएगी। उसको एनेबल करने के लिए आपको राइट वाले ईयरबड के ऊपर चार बार बीप होने तक टैप करके रखना है और आपका गेमिंग मोड आप चेंज कर पाएंगे। और अगर आप टैप करके दो बीप तक प्रेस करके रखते हैं तो आप वॉइस असिस्टेंट भी इनेबल कर सकते हैं। बाकी नॉर्मल टैपिंग से आप प्ले पोज, सॉन्ग को आगे पीछे वो सब कर ही सकते हैं। सिंगल टैप करेंगे तो सॉन्ग प्ले पोज हो जाएगा, डबल टैप करेंगे तो नेक्स्ट सॉन्ग या प्रीवियस सॉन्ग में आप चेंज कर पाएंगे, वो सब तो आपको यहाँ पर मिल ही रहा है। और दोस्तों ये सब बहुत ही अच्छे फीचर्स के बाद एक और जो बहुत खास चीज इनकी मुझे लगती है, अगर आप इनको उतार देते हैं कान से उसके बाद इसके touch controls काम करना बंद कर देते हैं ताकि आप एक्सीडेंटली किसी कंट्रोल को टच ना कर दें और म्यूजिक ऑटोमेटिकली फिर बंद होता रहता है, शुरू होता रहता है, तो उसके लिए काफी अच्छी प्रोटेक्शन है। बाकी इसकी साउंड की अगर मैं बात करूं तो मुझे तो काफी प्रीमियम लगी, काफी रिच साउंड आपको इसमें मिल जाती है। ट्रैबल और बेस दोनों ही चीजें अच्छे से बैलेंस कर रखी हैं तो साउंड में कोई कंप्लेंट्स आपकी नहीं रहेंगी। इवन आपको इक्वलाइजर मोड्स दे रखे हैं, अगर आपको थोड़ा बेस हैवी साउंड सुनना है वो भी आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। प्लेबैक टाइम की बात करूं तो इसमें आपको लगभग तेरह घंटे का प्लेबैक टाइम मिलता है बिना चार्ज किए। अगर आप इसकी मदद से और लेना चाहते हैं प्लेबैक टाइम तो थर्टी आवर्स का और मिल जाएगा अगर आप इसको यूज करेंगे, मतलब लगभग तीन बार के लिए आप इसे फुल चार्ज कर सकते हैं। ये मैंने एक्टिव Noise Cancellation बंद के लिए बताया। एक्टिव Noise Cancellation अगर आप एनेबल रखते हैं तब इनका एक बार का जो प्लेबैक टाइम है वो लगभग आठ घंटे तक रह जाता है। और अगेन अगर आप चार्ज करके यूज करते हैं तो लगभग थर्टी टू आवर्स के लिए टोटल आप इनको चार्जिंग केस के साथ यूज कर पाते हैं। और इनमें फास्ट चार्ज टेक्नोलॉजी भी दे रखी है, मतलब पांच मिनट के लिए अगर आप इनके अंदर रखते हैं, चार्ज करते हैं, लगभग नाइन्टी मिनट्स के लिए आप उसके बाद यूज कर पाते हैं। और I P X five rating के साथ आते हैं, मतलब कि थोड़ा बहुत पानी या पसीना आता है उससे प्रॉब्लम नहीं होगा। हालांकि ये सिर्फ earbuds I P X five हैं, इस केस को मत पानी में डाल दीजिएगा। अब इन FreePods 3 की अगर बात करते हैं जो कि पंद्रह सौ वाले tws हैं। इनकी सबसे अच्छी चीज मुझे ये लगी है कि इसका केस बहुत ही प्रीमियम सा फील होता है, काफी मैट फिनिशिंग के साथ दे रखा है। दो कलर्स में आता है, ये मेरे पास एक व्हाइट है, इसमें आपको ब्लैक कलर भी मिलता है। और इवन इसके जो ईयर टिप्स हैं वो थोड़ा इसे लॉन्ग टिप डिजाइन के साथ आते हैं, ये भी मुझे काफी अच्छे लगे क्वालिटी में भी, दिखने में भी। और आप देख सकते हैं मुझे तो ये दिखने में काफी सुंदर लगे हैं। इनको आप दो तरीके से यूज कर सकते हैं। अगर आप ये उतार देंगे हाफ इन ईयर वाला स्टाइल आपको मिल जाएगा, ऐसे भी आप यूज कर सकते हैं जो कि आपको नॉर्मल मोड देगा। अगर आप इनका यूज करते हैं जो कि एक्स्ट्रा ईयर टिप्स आपको दे रखे हैं तो आपको ये हैवी बेस मोड में साउंड देंगे, मतलब थोड़ा बेस आपको एक्स्ट्रा फील होगा और इन ईयर इसके बाद ये बन जाएंगे। तो ये दो स्टाइल में आप इसको यूज कर सकते हैं। यहाँ पर केस की एक अच्छी चीज मुझे ये लगी कि तीन एलईडी लाइट्स दे रखी हैं, तो केस कितना चार्ज है उसका अंदाजा एक आप इन लाइट से ले सकते हैं। और ये जो earbuds हैं इनके ऊपर भी आपको एलईडी लाइट्स मिलती हैं, तो इनका स्टेटस भी आप उन एलईडी लाइट से देख सकते हैं। बाकी ये भी touch controls के साथ आते हैं। इनके फीचर्स की बात करने से पहले इनकी साउंड के बारे में आपको बता देता हूं। और साउंड क्वालिटी की बात करूं तो इनकी भी साउंड मुझे काफी अच्छी लगी है, मतलब एटलीस्ट प्राइस के हिसाब से इनकी जो लाउडनेस है, इवन जो ट्रैबल और बेस का बैलेंस यहाँ पर किया गया है, काफी अच्छी साउंड क्वालिटी इसमें भी आपको मिल जाएगी। बाकी इसका जो enc है, मतलब कि एनवायरमेंटल Noise Cancellation, वो आपकी कॉल्स के टाइम पे आपकी हेल्प कर देगा ताकि आपको बेहतर कूलिंग एक्सपीरियंस मिले, माइक से कोई डिस्टर्बेंस नहीं जाए। और ये भी I P X five waterproof rating के साथ आते हैं, तो पानी से या पसीने से ये भी खराब नहीं होंगे। और इनके प्लेबैक टाइम की बात करें तो इनका प्लेबैक टाइम आपको लगभग आठ घंटे के करीब मिलेगा विदाउट चार्जिंग। चार्जिंग अगर आप करेंगे, मतलब केस के साथ अगर आप बात करें तो लगभग 28 आवर्स और आप यूज कर पाएंगे। तो टोटल अगर आप बात करें तो लगभग 36 आवर्स का प्लेबैक टाइम आपको एक बार ये तीनों चीजें मिला के दे देंगी। और Fast Charging इनमें भी आपको मिलती है, लगभग पांच मिनट चार्ज करके इनको आप 40 मिनट तक यूज कर पाते हैं। अब कंट्रोल्स की बात करें तो मैंने बताया कि touch controls हैं, किसी भी साइड डबल टैप करेंगे तो म्यूजिक प्ले पॉज हो जाएगा, ट्रिपल टैप करेंगे तो आपका वॉइस असिस्टेंट ऑन हो जाएगा। और अगर आप लॉन्ग टैप करके रखते हैं तो प्रीवियस सॉन्ग या नेक्स्ट सॉन्ग में आप चेंज कर सकते हैं। चलिए फाइनली बात कर लेते हैं ये neckband की। ये neckband दोस्तों आप यकीन नहीं मानोगे, सिर्फ 700 की प्राइस पे आपको मिलते हैं। इसकी बिल्ड क्वालिटी भी काफी अच्छी लगी है मुझे, मतलब ये वाला जो पार्ट है काफी स्ट्रॉन्ग फील होता है। ये जो neckband का एरिया है वो काफी सॉफ्ट है, लॉन्ग टाइम के लिए भी मैंने यूज किया है, काफी कंफर्टेबल रहता है। ये ईयर टिप्स की अगर आप बात करें तो मेटलिक है, मतलब इस तरीके से मैग्नेटिकली अटैच भी हो जाते हैं, हालांकि ऑटो प्ले पोज का फंक्शन यहाँ पर नहीं है। ये जो वायर है इसकी क्वालिटी मुझे थोड़ी सी डिसेंट लगी है। साउंड क्वालिटी की बात करें तो थोड़ा बेस हैवी साउंड के साथ आते हैं, तो अगर आपको बेस हैवी साउंड अच्छा लगता है तो ये neckband का ऑडियो आपको काफी अच्छा लगने वाला है। बाकी ब्लूटूथ वर्जन 5.0 आपको दिया है और 10 mm के डायनेमिक ऑडियो ड्राइवर्स इसमें आपको दे रखे हैं। 135 mAh की इसकी बैटरी कैपेसिटी है और लगभग 11 घंटे का प्लेबैक टाइम आपको ये neckband से मिल जाता है। ये बैटरी टाइम जितने भी मैंने आपको बताए हैं प्लेबैक टाइम दोस्तों सारे मैंने खुद टेस्ट किए हैं, तो उस पर आप पूरा ट्रस्ट कर सकते हैं। बाकी फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर आपको तीन बटन मिल जाते हैं। एक मेन पावर की है जिसकी मदद से आप प्ले पोज या कॉल्स को भी अटेंड कर सकते हैं, और वॉल्यूम कीज है जिसकी मदद से आप अगेन सॉन्ग्स को प्रीवियस या नेक्स्ट में चेंज कर सकते हैं। और ये जो चार्जिंग पोर्ट यहाँ पर है उसको इस तरीके से रबर की एक प्रोटेक्शन यहाँ पर दे रखी है। बाकी माइक्रो यूएसबी पोर्ट है, मुझे लगता है कि इसमें भी अगर टाइप सी पोर्ट होता तो ज़्यादा बेहतर होता, लेकिन प्राइस के हिसाब से यार यहाँ पर ज़्यादा कंप्लेंट्स नहीं कर सकते हैं। जितने फीचर्स दिए हैं मुझे लगता है कि 700 की प्राइस के लिए काफ़ी अच्छा neckband ये भी है। अब दोस्तों तीनों की बात हमने कर दी है, यहाँ पर एक Mic Test में तीनों का आपको सुना देता हूँ।
ये oraimo FreePods Pro का Mic Test है बिना किसी बैकग्राउंड नॉइस के। ये oraimo FreePods Pro का Mic Test है जिसमें बैकग्राउंड में फैन का नॉइस आ रहा है। ये oraimo FreePods 3 का Mic Test है बिना किसी बैकग्राउंड नॉइस के। ये oraimo FreePods 3 का Mic Test है जिसमें बैकग्राउंड में फैन का नॉइस आ रहा है। ये oraimo Shark 3 का Mic Test है बिना किसी बैकग्राउंड नॉइस के। ये oraimo Shark 3 का Mic Test है जिसमें बैकग्राउंड में फैन का नॉइस भी आ रहा है।
तो फाइनली अगर मैं बात करूं दोस्तों, मुझे लगता है तीनों ही प्रोडक्ट्स अपनी अपनी प्राइस के हिसाब से काफ़ी अच्छी वैल्यू आपको दे देते हैं और मैं इनको पर्सनली दोस्तों यूज़ कर रहा हूं, मुझे इनकी साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी लगी है। बाकी आप लोग मुझे नीचे कमेंट्स में बताइए अगर आपके कोई और सवाल जवाब हैं, और तीनों को अगर आप परचेस करना चाहते हैं लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और क्योंकि अभी Flipkart की सेल भी आ रही है तो उनमें हो सकता है कि इससे भी बेहतर प्राइसेस पर आपको ये प्रोडक्ट्स मिल जाएं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।